हेलो एवरीवन, आज मैं बताना चाहती हूँ एनुअल सेकेंडरी एग्जामिनेशन 2022 के क्वेश्चन के आंसर के बारे में बताना चाहती हूँ, जो बोर्ड एग्ज़ाम टेंथ में पूछा गया सामाजिक विज्ञान के क्वेश्चन के बारे में। अब यहाँ फुल मार्क्स चालीस रहता है। पहला नंबर क्वेश्चन पूछा है, फ्रांस में प्रथम विद्रोह कब हुआ था? आंसर है जुलाई 1830 ईस्वी में। दूसरा नंबर क्वेश्चन पूछा है, निम्न में से किसका विश्वास था कि ईश्वर की मर्जी के अनुसार राष्ट्र ही मनुष्यों की प्राकृतिक इकाई थी? आंसर है जूस ज्यूसेपी मैत्सिनी। तीसरा नंबर क्वेश्चन पूछा, निम्न में से कौन सी घटना पूरे यूरोप के शिक्षित अभिजात वर्ग में राष्ट्रीय भावनाओं का संचार किया? आंसर है फ्रांसीसी क्रांति। चौथा नंबर क्वेश्चन पूछा है, 1848 में यूरोपीय देशों के किसान मजदूर किन कारणों से विद्रोह कर रहे थे? आंसर है इनमें से सभी, गरीबी, बेरोजगारी, भूखमरी। पांचवा नंबर क्वेश्चन पूछा है, निम्न में से किसने अपने उद्देश्यों के प्रसार के लिए यंग इटली नामक एक गुप्त संगठन बनाया था? आंसर है ज्यूसेपी मैत्सिनी। छठा नंबर क्वेश्चन पूछा, प्रथम विश्व युद्ध में रक्षा व्यय में भारी इजाफा होने के कारण खर्चे की भरपाई के लिए निम्न में से क्या किया गया? आंसर है करों में वृद्धि की गई। सातवां नंबर क्वेश्चन पूछा, अहिंसा का धर्म सभी भारतीयों को एकता के सूत्र में बांध सकता है, यह विश्वास किनका था? आंसर है महात्मा गांधी। आठवां नंबर क्वेश्चन पूछा, जालियांवाला बाग मैदान में अमृतसर के गांव वाले लोग किस मेले में शिरकत करने के लिए जमा हुए थे? आंसर है वैसाखी मेला। नौवां नंबर क्वेश्चन पूछा है, महात्मा गांधी द्वारा वायसराय इरविन को लिखे खत में सबसे महत्वपूर्ण मांग किस वस्तु पर लगाए गए कर को खत्म करने के बारे में था? आंसर है नमक। दसवां नंबर क्वेश्चन, हिंद स्वराज नामक पुस्तक के लेखक कौन है? आंसर है महात्मा गांधी।
ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन है, जर्मनी के एकीकरण का श्रेय किसे दिया जाता है? आंसर है ऑटो वान बिस्मार्क। बारहवां नंबर क्वेश्चन पूछा है, चौरी चौरा कांड किस वर्ष हुआ था? आंसर है उन्नीस सौ बाईस। तेरहवां नंबर क्वेश्चन पूछा, पवन द्वारा मैदान अथवा ढालू क्षेत्र से मृदा को उड़ा ले जाने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? आंसर है पवन अपरदन। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन में है, उत्पत्ति के आधार पर संसाधनों को दो भागों में विभाजित किया जाता है, उनके नाम है। इसका आंसर है जैव और अजैव। पंद्रह नंबर क्वेश्चन पूछा है, निम्न में से किस मृदा को रेगुड़ मृदा भी कहा जाता है? आंसर है काली मृदा। सोलह नंबर क्वेश्चन पूछा, जून उन्नीस सौ बानवे में ब्राजील के किस शहर में प्रथम अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी सम्मेलन का आयोजन किया गया था? आंसर है रियो डी जेनेरियो। सत्रह नंबर क्वेश्चन पूछा है, निम्न में से भारत के किस राज्यों में खनिजों और कोयले के प्रचुर भंडार है? आंसर है झारखंड, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़। अठारहवां नंबर क्वेश्चन पूछा है, भारत में भूमि का कितना प्रतिशत भाग भूक्षेत्र मैदान के रूप में है? आंसर है तैतालीस प्रतिशत। उन्नीसवां नंबर क्वेश्चन पूछा है, देश के क्षेत्रफल का लगभग सत्ताईस प्रतिशत हिस्सा खनिजों, जीवाश्म ईंधन और वनों के आधार अपार संचय के रूप में किस क्षेत्र को जाना जाता है? आंसर है पठारी। बीसवां नंबर क्वेश्चन है, पंजाब में भूमि निम्नीकरण का मुख्य कारण क्या है? आंसर है अधिक सिंचाई। इक्कीस नंबर क्वेश्चन में निम्न में से किस प्रांत में सीढ़ीदार सोपानी खेती की जाती है? आंसर है उत्तरांचल। बाईसवां नंबर क्वेश्चन पूछा, भारतीय वन जीव अधिनियम किस वर्ष में लागू किया गया? आंसर है उन्नीस सौ बहत्तर। तेईस नंबर क्वेश्चन पूछा है, कौन सी परियोजना सतलुज ब्यास बेसिन में जल विद्युत उत्पादन और सिंचाई दोनों के काम में आती है? आंसर है भाखड़ा नांगल परियोजना। चौबीस नंबर क्वेश्चन पूछा है, दुनिया भर में जल की कमी निम्न कारणों से बढ़ रही है। आंसर इनमें से सभी, सूखा, सिंचाई की बढ़ती मांग, जल की व्यर्थ बर्बादी।
पच्चीस नंबर क्वेश्चन पूछा है, बेल्जियम में 1950 और 1960 के दशक में किन भाषा के बोलने वाले समूहों के बीच तनाव बढ़ने लगा? आंसर है फ्रेंच और डच। छब्बीस नंबर क्वेश्चन पूछा है, श्रीलंका में अधिकतर सिंहली भाषी लोग किस धर्म के मानने वाले हैं? आंसर है बौद्ध। सत्ताईसवां नंबर क्वेश्चन पूछा है, लोकतंत्र के एक बुनियादी सिद्धांत के रूप में राजनीतिक शक्ति का स्रोत किसे माना जाता है? आंसर है जनता। सत्ता में भागीदारी की आवश्यकता कहाँ पड़ती है? आंसर है इनमें से सभी। क्षेत्र, भाषा, जाति के आधार पर बटे समाज में, क्षेत्रीय विभाजन वाले बड़े राज्यों में, प्रत्येक लोकतांत्रिक राज्यों में। इसका आंसर सभी है, इनमें से सभी। उनतीस नंबर क्वेश्चन पूछा है, निम्न में से किस राज्य का टकराव आगे बढ़कर अक्सर हिंसा और राजनीतिक अस्थिरता का रूप ले लेता है? आंसर है लोकतांत्रिक। तीस नंबर क्वेश्चन पूछा है, संविधान और विभिन्न स्तर की सरकारों के अधिकारों को व्याख्या करने का अधिकार किसे है? सर्वोच्च न्यायालय, न्यायालय इसका आंसर है। इकतीस नंबर क्वेश्चन पूछा है, पुलिस, व्यापार, वाणिज्य, कृषि और सिंचाई जैसे महत्वपूर्ण विषय किस सूची के अंतर्गत रखे गए हैं? आंसर है राज्य सूची। बत्तीसवां नंबर क्वेश्चन है, केंद्र शासित प्रदेश वाले इलाकों का शासन चलाने का विशेष अधिकार किस सरकार को प्राप्त है? आंसर है केंद्र सरकार। तैंतीसवां नंबर क्वेश्चन है, जब केंद्र और राज्य सरकार से शक्तियां लेकर स्थानीय सरकार को दी जाती है तो इसे क्या कहा जाता है? आंसर है सत्ता का विकेंद्रीकरण। चौंतीसवां नंबर क्वेश्चन है, आर्थिक विकास के अंतर्गत सम्मिलित लक्ष्य। आंसर है नियमित रोजगार। पैंतीसवां नंबर क्वेश्चन पूछा है, भारत के किस राज्य में गरीबी का प्रतिशत सबसे अधिक है? आंसर है छत्तीसगढ़। छत्तीसवां नंबर क्वेश्चन है, भारत में प्रचंड बेरोजगारी सामान्यतः किस क्षेत्र में दिखाई देती है? आंसर है कृषि क्षेत्र। सैंतीसवां नंबर क्वेश्चन है, भारत किस वर्ग के देशों में आता है? आंसर है निम्न आय।
अड़तीसवां नंबर क्वेश्चन पर निम्न में से कौन अर्थव्यवस्था की विशालता को प्रदर्शित करता है? आंसर है सकल घरेलू उत्पाद। उनचालीसवां नंबर क्वेश्चन है, परिवहन, भंडारण, संचार, बैंक सेवाएं और व्यापार किस क्षेत्र की गतिविधियां के प्रमुख उदाहरण है? आंसर है तृतीयक। चालीसवां नंबर क्वेश्चन पूछा, कृषि क्षेत्र के श्रमिकों में किस प्रकार की बेरोजगारी पाई जाती है? आंसर है अल्प बेरोजगारी। और आप लोग को वीडियो अच्छी लगी तो please like and subscribe my YouTube channel and share ज़रूर करें।